हुआ है हुआ हुआ पीजी हिर्च ben दोस्टों आज कि कושि इसमें वीडियोग जानेंगे कि सॉदी अरब आनेकेलिए इंडिया से जो फ्लाइट है क्या सच में टिकेट स्टार्ट हो चुगा है क्या सच में इंडिया से आदमी लोग सौधी अरब आ रहा है तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में यही जानेंगे क्या पहले तो मैं बात यह है कि टिकेट पहले होना चाहिए और कौन-कौन सा भीजा कैंसल हुआ है यह सब पुरा डिटेल्स वीडियो में जानेंगे पहले हम जान लेते हैं कि टिकेट जो आदमी लोग बोल रहे हैं कि सौधीयर में नहीं हो रहा है तो क्या हुआ इंडिया में टिकेट बोकिंग हो रहा है आदमी लोग जा पाता है करता है तो यहां पर देख सकते हैं फ्लाइट नंबर है सत्रह एक तीस कंणूर से ग्यारव पंद्रह नों खुलेगा और याद तीरह पचीस में पहुचा दिया जागा दोस्तों यह मैं बता दूए आप देख रहे हैं यह जब आप एर इंडिया का वेपसाइट प छालू हो चुका है तो यह हम जान लेते दोस्तों मैं आपको देखा देता हो यह दिखिए इंडिया का वेपसाइट आप लोगों को पताइए कि मैक मैक ट्रीप बहुत वारा फैमॉस इंडिया में तो मैंक मैक ट्रीप से बहुत लोग जो है दोस्तों अपना टिकेट कि यहां पर लिखा हुआ आ रहा है कि यहां पर लिखा हुआ है कि ओल पैसेंजर देखिए जब हम अक्टूबर 15 अक्टूबर का फलाइट का बुगिंग रहा है रियार से दिल्ली तो यहां पर आ रहा है देंगे कर सकते हैं आल पेसेंजर, आल पेसेंजर, सभी पेसेंजर को होल्डिंग टुरिस्ट, टुरिस्ट वीजा एंड उम्रा वीजा वैल नॉट भी एक्सेप्ट इन दा किंग्डम अफ साओधी अरब या इन दा ओडर तू परिवेंट और ब्रेक अफ कोरोना वाइरस दोस्तो यह मैं आपको बता दूं यह जो है अभी उम्रा वीजा, टुरिस्ट वीजा, जो विजिट वीजा घूमने के लिए आ सकते हैं साओधी एरफ यह वीजा और उम्रा वीज़ा फिलहाल अभी आप टिकेट बुकिंग नहीं कर सकते हैं तहुंतब कर सकती है दोस्तों यह व्लइक वीजा जब आप यहां पे काम करने आ रही है तो यह वीजा कहां से दोनों चीर बता रहा है कि यह आप वहां नहीं जा सकते हैं अभी बैन कर दिया quickest कर दिया गया है टइकेट नहीं बौकिन कर सकते हैं